मेडागासकर के घने वर्शावनों में एक जिग्यासू और जीवन्त प्राणी जिसे जैकोबिन कोयल पक्षी के नाम से जाना जाता है। दिखने वाला पंको का एक जटिल समूँ। जैकोब के दिन वर्शावन की मधूर स्वरसंगीत से भरे हुए थे। जहां चहचाते कीडों का कोलाहल और पत्तों की ससराहट उसके साहसिक जीवन की प्रिष्ठ भूमी प्रदान करती थी। उनकी आकरशक उपस्थिती ने उन्ह पक्षी समुदाय के प्रती इर्शा का विशय बना दिया, लेकिन इससे चुनौतिया भी आई, खासकर प्रजन के मौसम के दौरान। अन्य कोयलों के विप्रीत, जो अपने अंडे अंजान मेजबान पक्षियों के घोसलों में रखती थी, जैकब को एक दुविधा का सामन करना पड़ा। उसकी तेजतर्रार रफ ने मोहित करते हुए उसे संभावित पालक माता पिता के लिए आसानी से पहचानने योग्य बना दिया। निडर होकर, जैकब ने अपनी विशिष्टा को स्वीकार किया और अपनी दुविधा को एक अफसर में बदलने का फैसला कि एक दिन जब लैबध ताल के साथ बारिश हो रही थी, जैकब ने जीवन्त मकमली एसिटी पक्षियों के एक जोडे को अपने घोसले की देखभाल करते हुए देखा। उनके जीवन्त पंकों और मधुर पुकारों ने जैकब का ध्यान खीचा, जिससे एक विचार उत्पन हुआ, चुपचाप और चतुराई के साथ वह वेलवेट एसिटी घोसले के पास पहुँचा, अपने अंडे देने के लिए नहीं, बलकी मदद का हाद बढ़ाने के लिए या बलकी पंक देने के लिए, जैसे ही वेलवेट एसिटी के मातापिता क्षण भर के लिए घोसला चोड़ कर चले गए, जैकब ने मौके का फाइदा उठाया, सावधानी पूर्वक देख भाल के साथ उसने गिरी हुई टहनिया, जीवन्त फूल और काई के टुकडे एकत्र किये, प्रत्येक नाजुक जोड के साथ उसने घोसले को एक उत्कृष्ट कृती में बदल दिया जो जल्धी अंडों से निकलने वाले वेलवेट एसिटी चूजो के लिए एक आरामदायक आश्रे स्थल था, वेलवेट एसिटी के माता पिता अपने घर में अचानक हुए सुधार से हत प्रभ होकर वापस लौट आए, जब वे घोसले का निरिक्षन कर रहे थे, तो पत् जैसे जैसे समय बीतता गया, मखमली असिटी चूजे अंडे देने लगे, उनकी छोटी छोटी चोचे उचसुकता से अपने समर्पित माता पिता द्वारा लाए गए पुनरजीवित कीडों का इंतजार कर रही थी हमेशा सतर्क रहने वाले जैकब ने भूखे चूजो को खाना खिलाने में सहायता करने का बीड़ा उठाया वेलवे टैसिटी के माता पिता अप्रत्याशित मदद के लिए आभारी थे, उन्होंने जैकब को अपने परिवार के मानत सदस्य के रूप में स्वीकार किया वर्शावन तीन अलग-अलग पक्षी प्रजातियों की सामन जस्यपूर्ण ध्वनियों से गूँज उठा, जो एक साथ सद्भाव में रह रही थी जैकब की जीवन्त रफ एकता का प्रतीक बन गई, जिसने धोखे बाज गुस्पैठियों के रूप में कोयल की रूडिवादिता को तोड़ दिया इस असाधारन गट बंधन की खबर फैल गई, जिससे क्षेत्र के अन्य पक्षियों का ध्यान आकर्शित हुआ जल्द ही, जैकब के उदाहरन से प्रेरित होकर विभिन्न पक्षी प्रजातियों का एक गट बंधन बन गया सहयोग ने प्रतिसपर्धा का स्थान ले लिया और एक बार विभाजित पक्षी समुदाय फलफूल गया जैकब, जैकोबिन कोयल न केवल अपनी अलंकरित उपस्थिती के लिए बलकी दूरियों को पाटने और एकता को बढ़ावा देने की अपनी क्षमता के लिए एक श्रधे व्यक्ति बन गया जैसे जैसे मौसम बदलता गया, वर्शावन जैकोबिन कोयल की परोब कारिता की कहानियों से गूंजने लगा उनकी विरासत भावी पीणियों के जीवन्त पंखों में जीवित रही, प्रत्यक को रफ से सजाया गया जो विवित्ता और सहयोग में पाई जाने वाली ताकत का प्रतीक था और इसलिए मेडागासकर की हरीभरी हरियाली के बीच में जैकोबिन कोयल पक्षी और उसके पक्षी सहयोगी पनपे, जिससे एक सामन जस्यपूर्ण सिंफनी का निर्मान हुआ, जो युगों तक गूंजती रही, किसी की विशिष्टा को अपनाने और प्रतिकूल सितियों में एक्ता को बढ़ावा देने की परिवर्तनकारी शक्ती का एक प्रमान।